सच दे की ये हैं लाखों लाखों दुआएं मांगी पाया है मैंने फिर तथे सु फ्रेंट्स मैं आ गया हूँ फिर से आप लोग के लिए एक और निव ट्रेंडिंग इस्टेटस वीडियो का टुटोरियल लेके गैस अभी आप लोग जो इस्टेटस वीडियो देख रहे हैं तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को में कुछ इसी तरीके की ट्रेंडिंग इस्टेटस वीडियो का टुटोरियल देने वाला हूँ जहां पर आप लोग अपने फुटेज लगा के आपने किसी फ्रेंड्स के फुटेज लगा के इस तरीकी की वीडियो बनाूगी ना तो आपकी वीडियो वहत ली कम Gueल की लगेगी तो गैज अगर आप लोग भी इस तरीके की Street Jetzt वीडियो का टोटोरियल सीखना चाते हैं तो फिर बने रहें मेरे साथ इस वीडियो में वीडियो का जो टोटोरियल बहुत है सेम्पल है आप लोग 2 से 3 मिनट, 4 मिनट, 5 मिनट का जॉए जादा से जादा समय लेगेगा हुआ हमाज को वीडियो इस तरीकह को इस टीट इस ब्रविडियो वनाने के लिए क्हए किःधिक कि और के तो जाके वहां से डाउनलोड कर ली न इसके आभ लोग काईद Master को open करेंगे तो इसका इंटरफेस इस तरीके से देखने के लिए मिल जाएगा यहां मिलेगा प्लस का आइकन यहां किलिक कर दीजिए और 9.60 का ratio select कर लेजिए ratio select करने के बाद यहां पर आप लोग की जो है media सारी की सारी तो यहां पर आप लोगों को अपने जो है वह flick करने है जिन वीडियो बनना चाहते हैं तो यहां पर मैंनेれて Rs है कुछ फोट है निक है तो यहां पर आप लोगं अपने 10 फोट डाल देना ठीक के गाइस तो मैंने यहाँ पर 10 photos डाल दिया है इसके वाद आगे आएंगे अब गैस मैं आप लोग को एक audio की जो link है description में दे दूँगा तो वहाँ से आप लोग उस audio को download कर लेना audio पर आप लोग क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप लोग की audio को विट की इसाब से जैसे वीट चल रही है उस इसाब के सो है आप लोग को clip को set करना है ठीक है मैं वीडियो को प्ले करूँगा pause यहाँ पर pause कर दूँगा जहां से विट शुरू होई थी यह देख सकते हैं वीडियो पर ले करूँगा यहाँ यहाँ पर रोग होँगा लेयर छोटी करूँगा वीडियो प्ले करूँगा जैसे विट चैंज होती है उस तरीके से करना यहाँ पर तो जैसे मैं कर रहा हूँगा उस तरीके से करना और एक्स्टा पीछे से जो लेयर वची है पोटेस की किलिप उसको डिलीट कर दीजिए इस तरीके से मेरी जो यहाँ पर किलिप्स एडिट हो चुकी है अब आप लोग को करना क्या है इस किलिप्स में जाईए और यहाँ पर आप लोग को मिलेगा क्लिप ग्राफिक्स यहाँ पर आप लोग को डाना होगा get more पे यह वाला जो graphics है मैं आप लोगो दिखाता हूँ यह in animation graphics यह आप लोग को get more पे click करना होगा और आप लोग अपने phone का internet on कर लेना so guys यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से यह जो है यहाँ पे graphics आ जाएंगे तो यहाँ पे इन animation वाला आप लोग को second number पे मिल जाएगा तो यहाँ पे यहाँ first number पे मिल जाएग mejorar इसको यहाँ स्लेक्ट कर लेना तो guys यहाँ पे आप लोग कोThank kasih आप लोग करेंगे मैं इसको install कर लेना ठीक है तो मैं अल्रेड़ी download कर चुका हूं इस graphics को तो यहां से मैं इस graphics को select रोंगा in animation में जाओंगा और इसमें मैं यहां पर यह अप वाला मैं select का लेता हूँ सबसे पहले ठीक है और react में इसको मैं अपर इस तरीविये से सैट कर दूँगा और इसी तरीविये से अगली clips में जाओंगा और clip graphics में मैं यहाँ पर इसके जो है दूसरा graphics लोगा in animation में जाऊँगा और इसमें मैं यहाँ पर ये वाला ले लेता हूँ और इसका जो time मैं इस तरीके से set करूँगा अगली clips लोगा clips graphics में जाऊँगा और इसी तरीके से इननियमि08 में जाकर मैं इसमें यह यह वाला डाल देता हूं तो मैं यहाँ पर जो है इस के मतलब आप लोग आपयो डालना जो के दिखने में यह यां तो हूँ यह और अगली clip चाहींगे और इस में इन और इस्की बाद है अगली एपस्ट बळूंग करेंगा और किलिप ग्राफिक्स में यह पर यह वाली डाल देता हूं और इसी तरीके से। आप लोग भी डाल देना अब गाईस यहाँ पर मेरी वीडियो रेडि हो चुके वीडियो को प्ले करूंगा अब गाईस यहाँ पर आप लोग आगे आएंगे लेयर पर क्लिक करेंगे मीडिया पर क्लिक करेंगे और गाईस मैं आप लोग को एक टैंपलेट वीडियो की जो लिंक है description में देदुगा तो वहां से आप लोग उस template को download कर लेना और इस तरीके से आप लोग इस template को select करेंगे और इस वाले icon पे आप लोग यहाँ पर जो icon मिलता यहां के लिए कर दीजे और इसको full कर दीजे full करने के बाद इस layer को select करेंगे और यहाँ पर नीचे जाएंगे और यहाँ पर मिलेगा blending blending पर जाएंगे और skin select कर लेंगे और इसका audio रहेगा audio आप लोग off कर देना और पीछे से आईए और इसको आप लोग extra part आप लोग इस तरीके से delete कर दीजे आप लोग देख सकते हैं तो इस तरीके से आप लोग की वीडियो रेडि हो जाएगी ठीके गाईज अब यहाँ पर आप लोग की वीडियो रेडि हो जाती है एरो वाला आइकन मिलता यहाँ पर आप लोग क्लिक करेंगे और इसको आप लोग full HD में यहाँ से export कर लेंगे वीडियो export होने के बादे इस वीडियो को आप लोग जहाँ अब लोड करना चाहते हैं वहाँ जाके आप लोग इस वीडियो को नॉर्मली अब लोड कर देना